नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में करेंगे हम लोग सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है आज के सेशन में, निम्न इतिहासकारों में किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा? तो इस्लाम का शत्रु किसने कहा था? ऑप्शन बी बदायूनी ने। अकबर के संरक्षक बैरम खां का जो पतन है वो कब हुआ था? तो उनका पतन हुआ था ऑप्शन सी 1560 ईस्वी में। अकबर का जो संरक्षक था बैरम खान, उसका पतन हुआ था 1560 ईस्वी में। मेगस्थनीज की जो पुस्तक है उसका नाम क्या है? तो मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम है ऑप्शन डी इंडिका। किस उभयलिंगी पशु में परनिषेचन किया जाता है? तो ऑप्शन सी केंचुआ। नेक्स्ट है ब्लबर, ब्लब्बर क्या होता है? तो ब्लब्बर जो होता है वो होता है ऑप्शन बी संघ वसा की परत होती है। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? तो ये किया था ऑप्शन बी इल्तुतमिश। भारतीय प्रतीक का उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है, तो ये लिया गया है ऑप्शन डी मुंडकोपनिषद से। निम्न में से कौन भारत के लिए चुनौती पैदा नहीं करता है? तो ऑप्शन सी समाजवाद। निम्न में से कौन सी समिति संसद की स्थायी समिति नहीं है? तो ऑप्शन डी वित्त मंत्रालय की परामर्शदात्री समिति। निम्न में से कौन सा देश एक दलीय प्रणाली अपना रहा है? तो ऑप्शन डी चीन। कौन सा पर्वत हिमालयी श्रृंखला का अंग नहीं है? तो ऑप्शन ए अरावली। और मृदुमलाई पशु विहार प्रसिद्ध है, तो किस लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन डी हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए है? हाथियों के लिए। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारिका और पुरी में चार मठ स्थापित किए थे, तो किसने किए थे? आदि शंकराचार्य के द्वारा। डीएनए के कोडकरण खंड को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन डी एक्सॉन कहा जाता है।
वसा में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? तो ऑप्शन बी, देखिए कौन कौन से होते हैं, कैल्सीफेरॉल होते हैं, कैरोटीन होते हैं और टोकोफेरॉल होता है। रेशम का उत्पादन किससे होता है? तो ये होता है ऑप्शन सी, रेशम कीट के लार्वा से होता है। नेक्स्ट है, विधान परिषद के सदस्य कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं? तो ऑप्शन डी, छः वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं। क्वेश्चन कैसे बनता है, शासक बनने के बाद बारह अध्यादेश जारी करने वाला जो मुगल बादशाह था वो कौन था? तो वो था आपका ऑप्शन ए, जहांगीर था। प्राचीन भारत का प्रसिद्ध शासक जो है वो कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था? तो ये था ऑप्शन सी, चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त ने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। उच्चतम न्यायालय को परामर्शदात्री बनाया गया है, तो ऑप्शन सी, अनुच्छेद 143 में। भारतीय रिजर्व बैंक का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है ऑप्शन बी, मुंबई। बरौनी निम्न में से किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो बरौनी जो है वो ऑप्शन ए, तेल शोधन उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। प्रतिहार स्वयं को खालिस्तान का वंशज मानते थे, जो राम के प्रतिहार अर्थात द्वारपाल थे। तो ऑप्शन सी, लक्ष्मण। बंगाल का जो द्वैध शासन है वो कब से कब तक चला? तो ये चला था ऑप्शन सी, 1765 से 1772 तक। 1765 से 1772 तक चला बंगाल का द्वैध शासन। राजा राम मोहन राय ने अपने असाधारण काम की खातिर भारतीय इतिहास में अपनी पहचान बनाई। उसका मुख्य काम इस दिशा में था। तो किस दिशा में था? ऑप्शन बी, समाज सुधार की दिशा में था। अब तक लोकसभा में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक बार किस प्रधानमंत्री की सरकार के खिलाफ रखे गए हैं? तो ऑप्शन सी हो जाएगा इंदिरा गांधी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है? तो option D, Mizo. Next question guys बनता है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के विरुद्ध महाभियोग का प्रस्ताव पारित हो जाने पर पद की जो पदोन्नति का आदेश जो होता है कौन जारी कर सकता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी राष्ट्रपति। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? तो ये थे आपके option A doctor B R Ambedkar. न्यायिक पुनर्विलोकन का जो अधिकार है वो गाइस किसको है? तो न्यायिक पुनर्विलोकन का अधिकार है ऑप्शन बी उच्चतम न्यायालय को। सर्वजनीन या सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दर्शाता है कि भारत एक ऐसा देश है जो है, तो जो क्या है? ऑप्शन ए लोकतांत्रिक है। निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक प्रदेश को विश्व का चिड़ियाघर के नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी सवाना प्रदेश को जाना जाता है विश्व का चिड़ियाघर के नाम से, सवाना प्रदेश। भारत में सबसे अधिक कृषि जो भूमि है वो किस फसल के अंतर्गत आती है? तो ऑप्शन ए चावल। चावल जो है इसकी कृषि के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि आती है, मतलब सबसे अधिक क्षेत्रफल चावल किया जाता है। निम्नलिखित में से किस जिले में कॉफ़ी का अधिक उत्पादन होता है? तो कॉफ़ी का उत्पादन होता है ये ऑप्शन ए कुर्ग से। कहाँ से होता है? कुर्ग। अगला है लैकोलिथ। लैकोलिथ जो हैं वो संबंधित हैं, तो लैकोलिथ किससे संबंधित हैं? किससे संबंधित है? ऑप्शन ए ज्वालामुखी से। भारत में खाना पकाने के लिए विश्व की जो सबसे बड़ी और बाष्प प्रणाली जो है वो कहाँ पर स्थापित की गई है? तो option A Mount Abu. Mount Abu में भारत में खाना पकाने के लिए विश्व की सबसे बड़ी और सौर बाष्प प्रणाली स्थापित की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। भारत में जल विद्युत शक्ति गृह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में कहाँ स्थापित किया गया था? तो गाइस ये स्थापित किया गया था आपका ऑप्शन बी दार्जिलिंग में स्थापित किया था। भारत में जल विद्युत शक्ति गृह अठारह सौ सत्तानवे में स्थापित किया गया था। और जगह का अगर नाम पूछा जाता है तो आप जगह का नाम बता सकते हैं दार्जिलिंग।
भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का जो चलन है वो कब प्रारंभ हुआ था? तो भारत में सबसे पहले पत्र मुद्रा का चलन प्रारंभ हुआ था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन डी 1806 ईस्वी में, 1806 ईस्वी में। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जो महाद्वीप है वो कौन सा है? न्यूनतम का मतलब क्या होता है? कम होता है, और अधिकतम का मतलब होता है सबसे ज़्यादा, या कह सकते हैं ज़्यादा, या कह सकते हैं मिनिमम, इसको कह सकते हैं, इसको मैक्सिमम कह सकते हैं। तो न्यूनतम वाला जनसंख्या घनत्व वाला महाद्वीप कौन सा है? ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। अगला क्वेश्चन गाइस आपका लास्ट क्वेश्चन है आज का, कि भारत की सबसे लंबी नदी जिसका उद्गम तथा मुहाना दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित है, तो कौन सा हो जाएगा? Option B Godavari. तो ये भारत की लंबी नदी, इसका जो उद्गम तथा मुहाना है ये भा-, दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित है, मतलब ऐसे ऐसे दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित है गोदावरी नदी का। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।